प्रदेश कांग्रेस के चार नेता महज छह महीने के भीतर दो बड़े चुनाव हार गए। दिसंबर 2018 में हुए विधानसभा चुनाव में न तो विधायक का चुनाव जीत पाए और न ही 2019 में हुए लोकसभा चुनाव में इन्हें सफलता मिली। लगातार दो चुनाव में मिली हार के बाद अब इन नेताओं के राजनीतिक भविष्य पर भी एक बड़ा सवाल खड़ा हो गया है। कांग्रेस ऐसे प्रत्याशियों के बजाय नए चेहरे मैदान में उतारने पर अब विचार आगे कर सकती है। इनमें मानवेंद्र सिंह अपने गढ़ में चुनाव हार गए, वहीं रघुवीर मीणा को तीसरी बार हार का सामना करना पड़ा है। वहीं रतन देवासी भी विधानसभा चुनाव और लोकसभा चुनाव दोनों में हार गए। इसके अलावा श्रवण कुमार भी विधानसभा और लोकसभा दोनों चुनाव हार गए हैं। ऐसे में अब इनके राजनीतिक भविष्य पर भी कई सारे सवाल खड़े हो गए हैं, क्योंकि लगातार दो चुनाव हारना अपने आप में एक नई तस्वीर उकेरता है, जिसमें अब कुछ नए चेहरों को जगह मिल सकती है।
मैं देखता हूँ भट्ट साहब जैसे कल अगर चुनावी
तो ये चार बड़े नेता जो लगातार
मॉर्निंग वाले को रात तक नहीं फोन आता है कि हाँ सुबह
विधानसभा का चुनाव भी हारे 2018 में और उसके बाद 2019 के लोकसभा चुनाव में भी इन चार नेताओं पर पार्टी ने भरोसा जताते हुए जब लोकसभा के रण में उतारा, तब भी इन्हें करारी शिकस्त का सामना करना पड़ा।
नॉर्मल गए तो कल सुबह में कैसे क्या करना है इसका कोई मतलब बातचीत नहीं होती है, कोऑर्डिनेशन नहीं होता है। रजिस्टर में लिखा होगा वैसे कर लेंगे, नहीं तो, तो अपना मन से करते ही है।
तो रतन देवासी, मानवेंद्र सिंह, श्रवण कुमार, ये वो नाम है जो विधानसभा चुनाव के मैदान में भी इन्हें उतारा गया, कांग्रेस ने इन्हें टिकट दिया, लेकिन विधानसभा चुनाव में मिली हार के बावजूद जब पार्टी ने लोकसभा चुनाव में इन पर भरोसा जताया, विश्वास किया, उसके बाद भी इन्हें करारी हार का सामना करना पड़ा। ऐसे में सवाल ये उठ खड़ा होता है कि क्या इनके राजनीतिक भविष्य को लेकर अब पार्टी किस तरीके से विचार करेगी। ऐसे में नए चेहरों पर भी पार्टी विचार कर सकती है आने वाले चुनाव में। अब जब विधानसभा या लोकसभा के चुनाव जब होंगे, उसके बाद इन चार नेताओं के राजनीतिक भविष्य पर अब सवाल उठ खड़े हुए हैं।
मुझे तो लग रहा है गर्मी ज़्यादा
तो न विधायक बने और न ही सांसद बन सके। सवाल राजनीतिक भविष्य को लेकर उठ खड़ा हुआ है। कांग्रेस के चार नेता छह महीने में दो चुनाव हार गए और सीधे ले चलते।